उम सिरी गनी सायन मदूस्तू एस्ट्रू समादान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं। दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। 20 अक्टूबर प्रविवार की रासी फलक के बारे में। कि यह दिन मेथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं। किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा। किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा। इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी। करियर कैसा रहेगा। बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा। और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मिथुन रासी वालों के लिए रव संबंध बहतर होने से अच्छी पोजिशन प्राप्त होनी की संभवना बन सकती हैं अच्छा धनलाब प्राप्त होनी की भी आज संभवना बन सकती हैं यदि आप कोई कार्रे करते हैं तो आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तो साथी साथ आपको आज कुछ पूरी उर्जा और सेंसक्ती भी होगी आप आज जिस भी किसी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और सुचारों रूप से आज आपके सभी कार्रे आसानी से बनते चले जाएंगे जिससे आपकी आर्थिक इस्तितियां बहतर होने की संभवना पाई जाती है आज आर्थिक लाब के लिए किया गया प्रियास सफल हो सकता है साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील ह होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्षा आपको सेयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों आज भविच्से के लिए योजनाएं आप बना सकते हैं जो आगे चलकर आपके लिए काफी सुब फल दायक रहेंगी सत्ता से जोड़े लोगों के साथ अच्छे स संबंद बन सकते हैं धार्मिक और अध्यात्मिक कारों में रूची बढ़ेगी कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं दिया हुआ धन आज आपको वापस मिल सकता है सोच समझ कर काम करें अनुवबी लोगों की सला आज जरूर लें आपके लिए हो सकती हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो केरियर को लेकर उतार चड़ाव की इस्तितिया आज आपको देखने को मिल सकती हैं परन्तु परियास करने से अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना आज पाई जाती हैं दोस्तो साती सात आपको अपने परिवारिक शु आपकी सेयत पर पड़ेगा आज सत्रू अंद्रूनी समस्या भी हो सकता है किसी तरह का कोई विवाद चल रहा है तो सावधान रहने की आज आवा सकता है यदि किसी तरह का कोई कोट मुकदमा या प्रॉपर्टी से सम्बंदित कोई विवाद है तो जादा प्रियास ना करें अन्यता इस्तितियां विपरीत दिसा में हो सकती हैं। दोस्तो साथ साथ चिंता या तनाव से आप बचें। इस समय ऐसी कोई घटना होगी जिन से निवट पाना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। अपनी हर गलती से कुछ सीखें। और अगली बार उसे धोराने से प्रवंदक की जगा प्रात्मिक्ता प्रवंदक बने। कोई अपॉइंटमेंट या अन्य कैई महतपून चीजे के भूलनी की भी आज संभवना बन सकती हैं। दोस्तो बेवजा के डर को मन से निकालें और परिश्रम से कार्रे में जूटें। नकारात्मक विचारों से हैं। दोस्तो बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ कैसी रहनी वाली हैं। दोस्तो आज के दिन आप लोग अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे। यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो इस समय उन्हें प्रपूज कर सकते हैं। इसके लिए इस्तित आपके लिए काफी अनकूल है परन्तु यह काम आपको जल्द ही कर लेना चाहिए प्रेमी प्रेमिका के आपसी संबंद आज मदुर होने की संभवना पाई जाती हैं। सातिसास दोस्तो प्यार महबत के मामले में दवाब बनाने की कोशिस ना करें। यदि इस समय आप दोन आज ही में फैसला ना करें आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है। दोस्तो आज वैवसाइक गति विद्यों में परिसानिया आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से क्यारों में सफलता मिलेगी और ध अच्छी खुसकबरी आज प्राप्त हो सकती हैं विद्यार्टियों के लिए समय अच्छा हैं नौकरी करने वाले जातकों के लिए वी समय आज का काफी मिला जुला रहेगा। जी हैं दोस्तो आज का समय आपकी आर्थिक इस्तिती को मजबूत बनाने में काफी महतपूर सा होगा और आप परिवारिक संपत्ति प्राप्त कर पाने में भी आज सफल हो सकते हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा। दोस्तो बात कर लेते हैं जब का स्वास्त कैसा रहने वाला है। दोस्तो आज आपको अपने खानपान पर विशेस रूफ से ध्यान दे आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि आपको अपने स्वास्त में लापरवाही नहीं करनी। आज आपको अपनी सेहत के मामलों में मिले जुले परिणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे। दोस्तो मद्ध्यान के बाद आज आपका स्वास्त बिगड सकता है। वहां चला आते समय शावधानी बरतें दोस्तों अपने भोजन सामगरी पर आप विशेश रूप से ध्यान दें और समय निकाल कर अपने लिए प्रते दिन नियमित रूप से एक्सरसाइज करें ताकि आप श्वैम को चुस्त दुरुस्त बनाए रख पाने में सफल हो इसलिए दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजन योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाई क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक सवा मीटर लाल कपड़ा ले ज्यां दोस्तों उस सवा मीटर लाल कपड़े में आप अपने श्रद्धा के अनुशार अपने शामर्त के अनुशार गुड़ और चावल भरकर आप किसी जोत मंद को भगवान शुरदेव के समर्ण करते हुए दान करें ज्यां दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान जीवन में परिशानिया चल रही हैं सभी परिशानियों का अंत्र करेंगे और आपके जीवन में खुसियां खुसियां होंगी जहां दोस्तों आप इस उपाय को वश्य करें आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प पश्च रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद